हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर के बारे में, जिससे रिलेटेड बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में रिक्वेस्ट भी किया था। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है संडे के दिन मतलब बहुत सारे वीडियोस बनाते रहता हूँ, फिर भी आप लोगों को याद दिलाना चाहूँगा। यहाँ पे अगर आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, ये देखिए, अगर मैं 15 मार्च से लेकर 19 मार्च तक बाजार में यहाँ पे कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें चलने वाली है, इससे रिलेटेड मैं हमेशा बात करता हूँ। एंड यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो दो पॉइंट्स को मैंने मेंशन किया था, उसमें से एक बहुत बड़ा पॉइंट सो दोस्तों आज के दिन से हम लोग को ये शुरू होते हुए देखने को मिल रहा है। सो एग्जैक्टली मैं कौन से पॉइंट की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उसी के बारे में हम लोग जिक्र यहाँ पे कर लेंगे। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले मैं थोड़ा सा आप लोगों को एक छोटा सा एक अपडेट देना चाहूँगा। कुछ तो आज यूट्यूब में यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम भी चल रहे हैं, अगर देखा जाए तो वीडियो प्रॉपरली अपलोड भी नहीं हो रहे, बहुत सारे एड्स भी दिखाए जा रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा लास्ट टू लास्ट वीडियोस में बहुत ही ज़्यादा एड्स आ रहे हैं। सो कुछ तो इश्यूज चल रहे हैं दोस्तों, पता नहीं इसके बाद का जो वीडियो शायद से 12 बजे भी आ सकता है, अपलोड करके ज़रूर रखूँगा, बट कुछ तो टेक्निकली यहाँ पे डिफॉल्ट है, तो बस ये एक अपडेट छोटा सा देना चाह रहा था। कोई बात नहीं, अभी हम लोग बात करेंगे मेन स्टडी की। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है reserve bank of India, RBI को तो हर कोई पहचानता है। आरबीआई की एक मीटिंग होती है, आप सभी लोगों को पता है एमपीसी की meeting, monetary policy committee. So दोस्तों, ये तो जब भी इनकी मीटिंग होती है, आप सभी लोगों को पता है जो पूरा बाजार को प्रभाव करेगा वो सिर्फ इंडियन मार्केट को करेगा, राइट। तो आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो जैसे मैंने संडे के वीडियो में आप लोगों को बताया था, तो फेडरल रिजर्व, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है फेडरल रिजर्व अमेरिका की जो सेंट्रल बैंक है, उनकी यहाँ पे मीटिंग हम लोगों को चलते हुए देखने को मिल रही है। शुरुआत हो चुकी है, 16 तारीख एंड 17 तारीख, ये दो दिन ये मीटिंग चलने वाली है। इसका जो आउटकम है 17 तारीख को हम लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। एंड दोस्तों, अगर हम लोग बात करें तो FOMC, जैसे कि आरबीआई की अगर हम लोग बात करें एमपीसी होती है, सो फेडरल रिजर्व की बात करें तो FOMC की जो मीटिंग है वो शुरू होते हुए हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। एंड इसका जो इम्पैक्ट रहेगा वो यूएस मार्केट के ऊपर बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे रहने वाला है। एंड अगर यूएस मार्केट के ऊपर इंपैक्ट रहेगा तो अल्टीमेटली डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पूरे दुनिया के मार्केट भी उसी की तरह चलते हुए देखने को मिल सकते हैं। अगर आप लोग मेरे बहुत ही पुराने स्टूडेंट हो, स्टूडेंट मतलब अगर इस चैनल को फॉलो करते हो, 2 साल से भी ज़्यादा टाइम हो चुका है इस चैनल पे, तो आप लोग मेरे पुराने वीडियोस को भी चाहो तो सर्च करके देख सकते हो। एक हमेशा मैं एक वर्ड यूज़ करता हूँ, डायलॉग हमेशा यूज़ करता था कि जब भी FOMC की जो मीटिंग रहती है, एक स्टॉक मार्केट का जो प्लेयर रहता है वो रात भर सोता नहीं है। अगर बहुत बड़े जो प्लेयर्स रहते हैं ना, मतलब जो अगर हम लोग बात करें जिनके पास बहुत ज़्यादा पूंजी रहती है, वह रात भर सोते नहीं है। वह FOMC की जो भी मीटिंग रहती है उससे जो भी अपडेट्स मिल जाते हैं उसको बहुत ही डीपली स्टडी करते हैं, क्योंकि ये बाजार की दिशा तय करती है, और सिर्फ इंडियन मार्केट की नहीं तो अमेरिका के मार्केट के साथ साथ दुनिया के मार्केट। सो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी ये मीटिंग रहती है, राइट। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इसी के चलते अमेरिकन बाजार की भी हालत आप देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ, सो आप लोगों को लेटेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। कोई बड़ी बात नहीं, 100 पॉइंट्स की गिरावट देखने को मिल रही है, जिस रफ्तार से बाजार चला है कोई दिक्कत वाली बात फिलहाल तो नहीं है। सो दोस्तों, अगर हम लोग बात करें FOMC की मीटिंग जो फिलहाल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है, सो इसमें सबसे बड़ा फोकस में कौन सा पॉइंट रहेगा? हमेशा अगर एक नॉर्मल सिचुएशन की अगर मैं बात करूँ तो रेट कट से रिलेटेड यहाँ पे ज़्यादा फोकस रखता था। बट वापस कहना चाहूँगा, जो बड़े बड़े दुनिया के दिग्गज इकोनॉमिस्ट है उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे बोल दिया है 99.999% यहाँ पे रेट कट कोई होने वाला नहीं है। वापस सेम चीज़ वो वापस बोलने वाले कि उन्होंने कोई भी बदलाव यहाँ पे रेट कट में नहीं किए। सो ये मीटिंग किससे रिलेटेड फेमस रहने वाली है? तो मिस्टर पावेल जो है, राइट, तो वो उनकी कमेंट्री क्या रखेंगे उससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड उसमें भी दो चीज़ें देखने जाने वाली है। यस दोस्तों, सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो रेट कट से रिलेटेड इस वक्त तो कुछ नहीं होगा, बट यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कोई हिंट मिलती है कि नहीं, कि आगे फ्यूचर की वो बातें क्या रखते हैं, उससे रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त फोकस यहाँ पे रहने वाला है। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है बॉन्ड यील्ड, बॉन्ड यील्ड आज के दिन की बात करें तो हम लोगों को गोल्ड में रिकवरी देखने को मिली, बॉन्ड यील्ड में गिरावट देखने को मिली, राइट। तो ये सारी चीज़ें भी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी रेट कट। अगर रेट कट में कोई भी छेड़छाड़ यहाँ पे हो जाती है तो दुनिया के पूरे मार्केट यहाँ पे प्रभावित भी हो सकते हैं। बट जैसे मैंने आपको शुरुआत में कहा कि यहाँ पे जो चेंजेस है वो ना के बराबर है, बट जो उनकी कमेंट्री रहेगी उसमें जो मिलने वाली हिंट रहेगी वो बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट करने वाली ज़रूर रहेगी। एंड अभी इतना ज़्यादा हम लोग आगे यहाँ पे आ चुके हैं, रेट अभी तक कोई बदलाव यहाँ पे नहीं हुआ है, बट कभी ना कभी इसमें हम लोग को चेंजेस देखने को मिलेंगे। सो इसी से रिलेटेड जो कमेंट्री रहेगी मिस्टर पावेल की, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाली है। सो डेफिनेटली अभी अमेरिकन बाजार का इंपॉर्टेंस पहले भी था, थोड़ा मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, आप वापस देख लेते सेम पैटर्न पे। बट अभी ये जो FOMC की जो मीटिंग रहती है तब इसका इंपॉर्टेंस और भी दो गुना यहाँ पे हो जाता है। सो यही चीज़ फिलहाल पूरे बाजार अगर हम लोग बात करें दुनिया के बाजार, इसी के ऊपर यहाँ पे फोकस रखते हैं, जो कि हम लोग को हर वक्त यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे कुछ चीज़ें ऑलरेडी हम लोग प्रिज्यूम करके चल रहे हैं, रेट कट कुछ नहीं होने वाला है। बट अगर हम लोग बात करें सबसे इंपॉर्टेंट फेड से रिलेटेड अगर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रहेगी, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इकोनॉमिक प्रोजेक्शंस, आगे यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हो सकती है उससे रिलेटेड जो समरी, ये भी जो सारी चीज़ें रहने वाली है। एंड ये जो चीज़ें रहे वो आज नहीं आएगी, 17 मतलब कल हम लोगों को ये लेट यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। वेनसडे को ये पॉलिसी स्टेटमेंट्स हम लोगों को देखने को मिलेंगे। इसका जो आउटलुक यहाँ पे रहेगा वो बाजार आगे किस तरीके से यहाँ पे डिराइव हो सकता है अमेरिकन बाजार, ये हम लोगों को यहाँ पे एक दिशा देते हुए देखने को भी मिल सकता है। एंड जैसे शुरुआत में 3 से 4 बार मैंने रिपीट किया है, वापस कहना चाहूँगा अमेरिकन बाजार जिस तरह से यहाँ पे बढ़ेगा उसी रफ्तार से उसी फ्लो में दुनिया के बाजार भी देखने को मिलेंगे एंड उसमें हमारा मार्केट भी शामिल हो जाता है। सो दोस्तों, इसी बात को दिखाने के लिए अभी हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं दो चार्ट पैटर्न के ऊपर। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक लाल चार्ट पैटर्न है और एक नीले रंग का चार्ट पैटर्न आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
इसमें से एक अमेरिका का ग्राफ है एंड उसी के साथ साथ दूसरा निफ्टी फिफ्टी का ग्राफ है। बट जैसे मैंने आपको बताया था, इनकी चाल आप देख सकते हो बिल्कुल सेम नज़र यहाँ पे आएगी। उसी के साथ साथ छः महीने का चार्ट पैटर्न मैंने अभी आपको सामने यहाँ पे ओपन किया है। उसी के साथ साथ फर्स्ट जनवरी से चार्ट ओपन किया है, फर्स्ट मतलब एक साल का चार्ट पैटर्न ओपन किया है। आप देख सकते हो दोनों की जो चाल है थोड़ा 19-20 हो सकता है डेफिनेटली, बट ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है जहाँ पे शुरुआत होकर जहाँ पे खत्म होता है वो बिल्कुल आपको सेम पैटर्न देखने को मिलेगा। पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो, बिल्कुल जो जंप्स है, जो गिरावट है, सटीक हम लोग को उसी रेंज पे देखने को मिल रही है अगर आप लोग प्रॉपरली स्टडी करोगे तो। एंड मैक्सिमम भी अगर आप लोग देखोगे तो अप्स एंड डाउन्स में रहेगा, बट ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो उसी लेवल का यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बताने का ओवरऑल कंक्लूजन दोस्तों यही है, जो कि बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं कि इंडियन मार्केट का फ़ायदा है कि अगर अमेरिकन जो dow jones है वही जो चार्ट पैटर्न दिखाता है वही इंडियन मार्केट फॉलो करता है। तो इससे पहले भी मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ दोस्तों, सिर्फ इंडियन मार्केट नहीं, दुनिया के मार्केट भी अगर आप लोग चेक करोगे तो अमेरिकन बाजार को फॉलो यहाँ पे करते हैं। तो इसलिए जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे जो हेडलाइन है वो सिर्फ इंडियन मार्केट से रिलेटेड नहीं है, जो फेडरल रिजर्व की FOMC की जो मीटिंग चल रही, ये पूरे दुनिया के जो जितने भी मार्केट है उनके लिए ये मीटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें इंडिया भी यहाँ पे आ जाता है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जो मेन अपडेट था वो आप लोगों को यहाँ पे पता चला है। पता नहीं अभी ये वीडियो कब अपलोड होगा क्योंकि बहुत सारे इश्यूज यहाँ पे चल रहे हैं, बट स्टिल यहाँ पे कहना चाहूँगा आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे ऑलरेडी आज के दिन अपलोड हो चुके हैं। सारे वीडियो के लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी यहाँ पे मिल जाएंगे। सो, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड उसी के साथ साथ Free Stock Market Classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इसका भी लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। एंड पता नहीं शायद से इस वीडियो के ऊपर भी अगर कोई टेक्निकल इश्यूज रहेंगे तो शायद से यहाँ पे भी बहुत सारे एड्स आपको यहाँ पे देखने को भी मिल सकते हैं। सो, जितना भी अपडेट्स थे वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए, सो जरूर लाइक एंड share कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।